Welcome crypto traders, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। यहाँ पर जैसे ही वीडियो मैंने बनाना स्टार्ट किया है और जैसे ही यहाँ पर पंप मैंने देखा तो यार काफ़ी अच्छी ग्रोथ यहाँ पर बिटकॉइन को लेकर मिल रही है। अभी बिटकॉइन 35,200 पर पहुँचा है, लेकिन एक टाइम ऐसा भी था जहाँ पर बिटकॉइन 36,000 के स्तर पर क्रॉस करके लगभग पहुँचने पर आया था। छत्तीस पैंतीस हज़ार नौ सौ दो डॉलर तक पहुंच गया था, 36,000 को क्रॉस ही कर रहा था बस, फिर नीचे मार्केट आ गया था क्योंकि यार सबसे हाईएस्ट लेवल इसने बना दिया था। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि यार बिटकॉइन के साथ साथ यहाँ पर shiba inu की बल्ले बल्ले हो गई है। अगर आप देखेंगे तो लगभग चार परसेंट की इंक्रीजमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है, जो कि कल यार माइनस में चल रहा था थोड़ा सा, वो यार प्लस में आ गया और पूरे चार परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिल रही। और जैसा कि कहा जा रहा था कि नवंबर दिसंबर बिटकॉइन सहित सभी क्रिप्टो मार्केट के लिए और shiba inu खास कर के लिए बहुत बढ़िया जो मंथ है वो होने वाले हैं, तो वही हो रहा है। यहाँ पर shiba inu तेज़ी से यहाँ पर बूस्ट कर रहा है। अगर आप देखेंगे तो पाँच परसेंट वॉल्यूम और मार्केट कैप three point nine six percent increase यहाँ पर हुआ है। तो एक अच्छी इम्पैक्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जैसा हमने कहा था वही हो रहा है। प्रीवियस वीडियो में मैंने कई बार आपको डिस्कस किया था कि ऐसा होगा और shiba inu सहित बिटकॉइन पचास हज़ार डॉलर तक पहुँचेगा तो उसका इम्पैक्ट शिबा की प्राइस के ऊपर देखने को मिल जाएगा। अभी तक यार चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, नया चैनल है लेकिन आप लोगों को सटीक टेक्निकल एनालिसिस हम बता रहे हैं और जो भी फ्यूचर प्राइस प्रेडिक्शन बनती है वो आपको पहले ही मालूम पड़ जाती है, तो चैनल के साथ जुड़ना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बाकी आपकी मर्जी। हालांकि ये खबर यहाँ पर बुरी भी निकल कर आई है, जो कि अच्छी भी है बुरी भी है, दोनों टाइप की है। अगर यहाँ पर आप देखेंगे तो whales move four trillion Shib Shiba Inu speculation, यहाँ पर जिस टाइप से अटकलें लग रही थी वही हुआ कि फोर ट्रिलियन shiba inu यार ब्लू व्हेल्स के द्वारा ट्रांसफ़र किए गए हैं। इस खबर को अगर हम और विस्तार से आपको समझाएं तो यहाँ पर इन्होंने बताया है कि किस टाइप से एक बड़े व्हेल अकाउंट के द्वारा 4.4 ट्रिलियन शिबा टोकन को एक बड़े एक कंट्री के सबसे बड़े क्रिप्टो एक्सचेंज से दूसरे क्रिप्टो एक्सचेंज में यहाँ पर ट्रांसफ़र किया गया है। तो एक अच्छी यहाँ पर न्यूज़ है और बुरी भी है। अच्छी इसलिए कह रहा है कि कहीं ना कहीं बड़े जो इन्वेस्टर है, अकाउंट है, वो लोग यार यहाँ पर इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, ये एक अच्छी चीज़ है। बड़े ब्लू व्हेल जो है वो यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहे हैं और उनको पता है कि यार कहीं ना कहीं शिबा तेज़ी से यहाँ पर बूस्ट होगा।
शिबा तेज़ी से यहाँ पर आगे की तरफ जाएगा और वही हो रहा है। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि इसका इम्पैक्ट यहाँ पर आगे और देखने को मिलेगा। एक डेड वॉलेट है जिसके माध्यम से ये टोकन हुआ है और इससे पहले भी मैंने कई बार आपको बताया है कि यार ऐसे ही मिलियंस मिलियंस और trillions Shiba token dead wallet और कई बार आ, गुमनाम वॉलेट में ट्रांसफ़र किए गए हैं। अभी परसों नरसू का ही वीडियो मैंने बताया था, उसमें भी मैंने बनाया था कि कैसे डेड जो दूसरे ट्रांस दूसरे वॉलेट में ट्रांसफ़र किए गए हैं। तो ये एक अच्छी खबर है कि कहीं ना कहीं शिबा के ऊपर लोग भरोसा कर रहे हैं और बड़े अकाउंट भरोसा कर रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं इसकी आगे भविष्य में बढ़ने की संभावनाओं को बल देता है। अगर आप देखेंगे प्राइस यहाँ पर पाँच जीरो है, हो सकता है आने वाले समय में ये हंड्रेड पहुँचे और यहाँ पर एक जीरो ख़त्म हो जाए और चार जीरो हमारे सामने देखने को मिले। तो एक अच्छा यार फ्यूचर हम यही आशा कर रहे हैं। दूसरी यहाँ पर सबसे बड़ी बात निकल कर आ रही है, अभी कुछ मैंने न्यूज कवर करी थी ग्लोबल, तो वहाँ पर बिटकॉइन का ETF लॉन्च होना है। तो ETF तो लॉन्च होना है अमेरिका में, लेकिन उसके साथ साथ दूसरे जितने भी यार फंड हाउस है, ETF हाउस है, वो लोग भी यार कहीं ना कहीं क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने और क्रिप्टो का ETF लाने की तैयारी में कर रहे हैं। तो ये एक अच्छी चीज़ें है। देखिए कहीं ना कहीं बिटकॉइन और पूरा क्रिप्टो मार्केट कहीं ना कहीं लोगों को आकर्षित कर रहा है। आज के समय में चाहे यूके हो, चाहे नीदरलैंड हो या टर्की हो या मिस्र हो, जो भी देश है, ये सभी यार रेगुलेट करने की दिशा में काम कर रहे हैं क्रिप्टो को। साथ ही जी ट्वेंटी की जो समिट हुई थी दिल्ली में, इंडिया में, तो उसमें भी यार कहीं ना कहीं प्रबल यहाँ पर संभावनाएं बनी थी कि यार जी ट्वेंटी कंट्रीज़ को क्रिप्टो को रेगुलेट करना चाहिए। ठीक है, इंडिया के ऊपर भी प्रेशर यहाँ पर बनाया गया था। हालांकि उसको इन्होंने अपने जो पॉइंट थे, जो टारगेट पॉइंट्स, उसमें शामिल भी किया है रेगुलेशन को, क्रिप्टो को। तो अच्छी यहाँ पर संकेत मिल रहा है। और ऐसे में यार जो लोग नहीं जानते थे क्रिप्टो करेंसी को, वो लोग भी जानने लग गए। भले वो इनडायरेक्टली जाने कि यार बिटकॉइन का जैसे कि कहीं ना कहीं कोई स्टेटमेंट दे रहा है कि हम बैन कर रहे हैं, कोई स्टेटमेंट दे रहा है कि यार गलत एक्टिविटी में इसका यूज़ किया जा रहा है इस करेंसी का, या फिर कोई बैन करने की खबरें आती है, तो कहीं ना कहीं मार्केट में खबरें चल रही है। और जो लोग अनजान थे क्रिप्टो मार्केट, क्रिप्टो करेंसी से, वो लोग भी जानने लग गए। तो अभी जिस टाइप से बहुत कम, यानी कि एक दो परसेंट ग्लोबल वाइज इन्वेस्ट कर रहे हैं क्रिप्टो में, अगर पूरी पॉपुलेशन को देखें, वही अगर इन्वेस्ट हम शेयर मार्केट या स्टॉक मार्केट की बात करें तो वहाँ पर सिक्सटी सेवेंटी परसेंट लोग इन्वेस्ट करते हैं। तो कहीं ना कहीं अब बिटकॉइन सहित दूसरी क्रिप्टो करेंसी में लोगों की अवेयरनेस बढ़ी है, लोग जानने लगे हैं और अगर वो लोग जुड़ते हैं तो यहाँ पर फिर से बिटकॉइन का 2021 का स्तर तो छोड़िए और ज़्यादा बूस्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। और 24, 25 और 26 ऐसे ईयर है जो कि यार कहीं ना कहीं मार्केट को एक नई दिशा देने वाले हैं। 2024, 25, 26, ठीक है। और 24, 25 तो अपने आप में यार यूनिक ईयर है और ये मार्केट को एक नई दिशा देंगे। क्यों? क्योंकि पुराने इन्वेस्टर जिन्होंने यार प्राइस प्रेडिक्शन 25-24 का रखा था वो लोग आएंगे इन्वेस्ट करने अभी ते 24 में। इसके अलावा नए लोग जो कि अवेयर अवेयर हुए हैं इससे, वो लोग भी इन्वेस्ट करना आएंगे। तो कहीं ना कहीं सब लोगों के लिए यहाँ पर बेनिफिट है। और ऐसे में मैं बता रहा हूँ कि बिटकॉइन पचास हज़ार डॉलर के स्तर को पार कर जाएगा और shiba inu उसका सीधा इम्पैक्ट पड़ेगा और shiba inu उससे डबल गुना तेज़ी से बढ़ेगा। और 2021 के जो जो हिस्ट्री थी उसे वापस दोहरा दे भी तो यार अतिशयोक्ति वाली बात नहीं रहेगी। तो क्या आप तैयार हो? सबसे बड़ा सवाल तो कौन कौन तैयार है कमेंट्स में ज़रूर लिखें। तो जो लोग तैयार है वो लोग यार यहाँ पर देखो कि किस तेज़ी से यहाँ पर चीज़ें बदल रही है और shiba inu सहित कैसे मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। तो अगर आपकी होल्डिंग है तो होल्ड रखिए नवंबर दिसंबर तक 24 तक। और इसके अलावा अगर आपने इन्वेस्ट नहीं किया है तो एक बार आ सकते हैं, कम इन्वेस्ट के साथ शुरुआत कर सकते हैं जो आगे बाद में आप चेंज बढ़ा सकते हैं इसको। तो बहुत सारी चीज़ें निकल कर आ रही है और अच्छी चीज़ें हैं, तो सबके लिए फ़ायदेमंद है। जो भी अपडेट रहेगी मैं आपको रेगुलर बताता रहूँगा। तो अभी आप इस वीडियो को यहीं पर मैं विराम देता हूँ। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर लिखना और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Good bye.